Hello students, today we are going to study about English grammar of standard 5 lesson number 6 which is noun numbers. तो इसके पहले वीडियो में मैंने बच्चों आपको singular nouns and plural nouns के कुछ रूल्स एक्सप्लेन किए थे। तो उसी के बेस पर एक एक्सरसाइज है, तो उसका क्वेश्चन देखते हैं। Write the plural form of the following singular nouns. तो यहाँ पे जो सिंगुलर नाउन्स दिए गए हैं उसके प्लूरल फॉर्म्स है वो हमें यहाँ पे फिलअप करने हैं। तो ऑक्स, तो ऑक्स का क्या होगा बच्चों, भले ही पीछे एक्स है, हमने पहले वीडियो में भी देखा था, लेकिन ई एस एड नहीं होगा। ऑक्स का क्या हो जाएगा, oxen, O X E N, E S के स्थान पर, ई एस के प्लेस पर क्या आएगा, ई एन। फिर उसके बाद है टू का सी ए एल एफ। तो बच्चों मैंने आपका इसका रूल एक्सप्लेन किया था कि किसी भी नाउन के पीछे अगर एफ हो तो एफ को चेंज करके क्या करना है, वी ई एस सफिक्स लगाना है प्लूरल में। तो काफ का क्या हो जाएगा, काउज, यानी कि C A L V E S, cows. उसके बाद है रूफ, तो रूफ का सिर्फ क्या होगा, रूफ्स, उसके पीछे सिर्फ क्या लगेगा, एस, यानी कि रूफ का हो जाएगा roofs, R double O F S. उसके बाद है शेल्फ, तो शेल्फ का क्या हो जाएगा, देखो बच्चों यहाँ पे पीछे एफ है तो हमें एफ को चेंज करके वी ई एस लगाना है। तो शेल्फ का क्या हो जाएगा, shelves, S H E L V E S. Next child, तो चाइल्ड का क्या हो जाएगा बच्चों, उसमें एस ई एस या कोई ऐसे कोई सफिक्सेस नहीं ऐड होंगे, क्या ऐड होगा, आर ई एन, यानी कि चाइल्ड का क्या हो जाएगा प्लूरल में children, C H I L D R E N. उसके बाद है फैमिली, तो फैमिली में देखो बच्चों पीछे क्या है, वाई, तो वाई वाला रूल मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि अगर पीछे वाई हो और उसके पहले कॉन्सोनेंट हो तो वाई चेंज होके आई ई एस हो जाएगा प्लूरल में। तो फैमिली, तो इसमें वाई उसके पहले कॉन्सोनेंट एल है, इसीलिए फैमिली का फैमिलीज और उसका स्पेलिंग होगा F A M I L I E S, family का क्या हो जाएगा, फैमिलीज। उसके बाद है फोटो, तो जनरली बच्चों क्या होता है, जिस नाउन के पीछे ओ होता है उसके सफिक्स में प्लूरल अगर बनाना हो तो सफिक्स में ई एस ऐड होगा, लेकिन यहाँ पे एक एक्सेप्शन है फोटो, तो इस फोटो में सिर्फ एक्सेप्शनल केस होने के कारण यहाँ पे फोटो का सिर्फ फोटोज होगा, सिर्फ एस ही ऐड होगा, यानी कि उसका प्लूरल प्लूरल बनेगा P H O T O S. Next mouse, तो ये है M O U C E mouse, जो जिसमें ये एक रूल था, कुछ ऐसे नाउन्स होते हैं जिसमें या तो सिंगल लेटर या तो फिर सेवरल लेटर्स चेंज करना होता है, तो ऐसे प्लूरल फॉर्म होता है, तो वो रूल यहाँ पे लागू होगा। Mouse M O U S E, तो उसका प्लूरल क्या होगा? M I C E mice. तो माउस का हो गया M I C E mice. Next है शीप। तो बच्चों ये शीप एनिमल वाला शीप है, तो कुछ ऐसे नाउन्स होते हैं जो सिंगुलर और प्लूरल में सेम ही होते हैं, तो ये शीप है वही वाला नाउन है, तो शीप का क्या रहेगा? सिर्फ sheep, S H double E P. Next है विश, तो विश में पीछे एस एच है और रूल के मुजब जिस नाउन के पीछे एस एच हो तो उसको प्लूरल बनाने के लिए सफिक्स ई एस एड होगा, यानी कि विश का क्या हो जाएगा? Wishes, W S I S H E S. Next है डियर, तो डियर भी ऐसा एक नाउन है जो प्लूरल में भी वही रहेगा, तो डियर का क्या रहेगा? सिर्फ डियर। उसके बाद है टूथ, तो यहाँ पे वो वाला रूल लागू होगा जिसमें सेवरल लेटर्स चेंज करके प्लूरल बनाना है, तो टूथ का क्या होगा? डबल ओ चेंज होके डबल ई आ जाएगा, इसीलिए टूथ का क्या होगा? T T double E T H. तो ये एक्सरसाइज का ये क्वेश्चन बच्चों आपको वन टाइम होमवर्क में रफ नोटबुक में लिखना है और इस टेक्स्ट बुक में फिलअप करना है। Thank you.